हेलो अवरिवान गुड आप्टरनून आई होप आप बहुत बढ़िया होंगे और अच्छे से स्टेड़ी चल रही होगी हमने स्टार्ट की हुए थे क्लास फिट के कॉम्प्रियेंशन जिसका सैकेंड हो चुका है और अब हम करेंगे इसका फरस्ट वाला ठीक है ये है हमारा पॉम्पी इसकी स्टोरी अगर हम रीड करें तो आपको लगेगा कि ये एक जुवाला मुखी का नाम दिया हुआ है चलिए रीड करते हैं इंगलिश में तो आपने करी लियोगी मैं आपको अच्छे से इसकी हिंदी समझा देती हूँ इसमें बोला गया है पॉम् कोमन एरा ठीक है पहले ऐसे नहीं चलते थे कि अब हमारा 2024 आगे जन्वरी फर्वरी यह नहीं होता था उस्टेम होता था 79 वाला था 89 वाला और देखिए फिर क्या है इसकी हिंदी और क्या है इसका कॉंसेट और अच्छे से देखना है क्योंकि कोशन इसी में से ही बनेंगे सारे अगर आपको समझा गया तो आप इसली इनके अंसर पुट आउट कर लोगे 24 अगस्त 89 सीई इटली के पॉंपिंग शेर के निवासियों के लिए किसी भी अन्य दिन की तरह सुबह हुआ मतलब कि इटली की ये बात हो रही है और जैसे और दिन सुबह होती थी उस दिन भी वैसे ही सुबह हो गई पुरुष और मिहलाईं सडकों और बजारों में गूमने लगे वेपारी अपना माल बेचने में व्यस्त थे बच्चे स्कूल जाते थे जबकि उनकी माताएं घर के कामों में व्यस्त रहती थी चारों और चहल पहल का महोल था फिर करीब एक बज़े अचानक सब कुछ बदल गया एक गगन बेदी मतलों गगन होता है काशाकाश को भेतव विस बोट ने सभी को सकते में डाल दिया शहर के निकट एक जुवाला मुखी माउंट वेसुवियन फट गया था पिछली कई स्ताब्दियों से बना हुआ मैगमा धर्ती के नीचे बनता है बोचाता गरम होता है लावा होता है उसको बोला जाता है अपने खड़े से फूट गया जिससे पिंगली हुई जो नसे चटान और गरम राक का जबर दस उचाल हवा में फैल गया विसपोट की तीवर्ता इतनी थी कि निकली जो नसे सामगरी थी आसमान में 33 किलोमेटर तक उपर उठ गई थी मतलब कि उसके अंदे से जितनी भी ये तेखो ये गरम मैगमा निकलता है वो अकास की तरफ गगन को बेदता हुआ बेदता हुआ 33 किलोमेटर उपर तक गया तो सोचो जो नीचे रहते तो उनका क्या हाल हुआ होगा एक गरम पानी से हमारा बुरा हाल हो जाता है और जलता हुआ बिल्कुल गरम मैगमा हमारे उपर आ जाया तो क्या होगा जैसे ही जुआला मुखी पदार्त कास्तम वापिस पिर्थवी पर गिरा राख की एक चादर जिसकी मोटाई हर मिनट बढ़ती जा रही थी इसका मतलब है ये उपर जा रहा था ठीक है जों साही उपर आपको ये बलैक बलैक कलर का दिखाई दे रहा है फिर ये वापिस नी ज़ादा था तो ये राख भी क्या हो जाएगे पूरी की पूरी इंपोर कर जाएगे भर देगी सब कुछ शेहर के उपर जम्मा हो गई और इसके संचित भार से इमारते ढह गई मतलब कि यह राख इतनी जादा थी और इतनी भारी थी जितने भी इमारते बनी होई थी ढहती गई लोग खुद को अपने प्रिये जनों को बचाने के लिए आपस में भीड़ गए क्यों अपने अपने इंसानों को मतलब कि खोजने लगे ढूनने लगे बचाने के लिए भागने लगे अब तक सीती की घंबीरता को समझते हुएवे शैर से भागने लगे और या जहां भी समभवो शरन की तलास करने लगे जहां भी उनको सुटेबल लगा वहाँ पर फिक्स होने लग गए हाला कि विस्पोर्ट अभी तक पूरी तरह से अपना काम नहीं कर पाया था उस रात बाद में जुआला मुखी से अत्यंत गर्म जहरीली गैसे के बादल बनने लगे मतलब कि अभी तक वो शांत नहीं हुआ था अभी तक उसके अंदर से गैसे निकल रही थी क्योंकि इतनी दिनों के बाद इतनी स्टाफ दियों के बाद अगर धरती एकदम फट गे जवाला मुखी उपर लेके आती है तो असर कई देर तक रहता है चलिए तो इसका नेस्ट पेज देखते हैं इंग्लिश में आप देख लेना हिंदी में मैंने करवा दिया है और नेस्ट पेज और ये कोशन अंसर भी है चलिए देखू पॉम्पे लगबग 300 किलोमेटर प्रति घंटे की रफतार से मतलब कि उसकी स्पीड कितनी थी 300 किलोमेटर मतलब अगर इंसान बचना चाहे समलना चाहे तो नोट पोसिबल तो बातलों ने अपने रास्ते में आने वाली हर चीज को तबाह कर दिया था अगले दिन जब इस पोर्ट खतम हुआ तब तक शहर पूरी तरह से लगबग 6 मिटर 6 मिटर बहुत हो जाता है और गहरी राख और पिंगली हुई चंटान के मिशनर में दब गया था और दो दिन का जुआला मुखी वी स्पोर्ट पूरे शहर को धरती आगे क्या है धरती को राख में मिलाने के लिए काफी था सही बात है ये भी नेक्स्ट है अंधेरा च्छा गया और अमावस्या अमावस्या बादलो वाली रात का अंधेरा नहीं बलकि मानों अंधेरा कमरे में दीपक भुज गया हो सब कुछ ही खतम हो गया था तो आगे है कई स्ताब्दियों तक दुनिया से छिपे रहने के बाद पूम्पई के खंडरों को अच्छा ये शहर का नाम था पूम्पई ठीक है फिर उसके जो उनसे खंडर थे कई स्ताब्दियों के बाद 1750 के आसपास फिर से खोजा गया मतलग कि उस टेम तो वो पूरा का पूरा शहर तबहा हो गया था और बाद में जब खोजा गया तब एक सिन्य इंजीनिरिंग कल्स वेबर ने साइट की विवस्तित खुदाई की ठीक है खुदाई होई फिर उत्खनन जो अगली दो स्ताब्दियों तक जारी रहा 200 साल तक तो खुदाई चलती रही पूरे गाउं की उसने हमें उस समय की जीवन शैली और संस्कृति के लिए एक अनूठी खिड़ की परदान की मतलग कि खुदाई में ये पता लगा कि उनकी रहन सैन कैसा था खंडर सभी सुविधाओं के साथ एक संपन और समरिद सामुदाईक जीवन की और इशारा करते हैं तो आम तोर पर एक शहरी सबिता के साथ जुड़ा होता है पक्की सड़के थी, दुकाने थी, बजार, घर, विला, सारजनिक सिनानागर, थेटर, स्कूल यह एक हलचल भरा वेपार के इंदर था मतलब बसा वह था, अच्छा था, सब फुस था और पडोसी बस्तियों के साथ वेपार करता था पॉमपई अब यूनेसको विश्व दरोहर स्थल और इटली में एक लोग प्रियाटक अकर्षन है मतलब कि इटली में जाएंगे, आप जहां राउल गंदी जी जाते हैं वहाँ पर एक पॉमपई नाम का शहर आपको मिलेगा जो यूनेसको की विश्व दरोहर में शामिल है आज माउंट वेसु वियन वियस के आसपास के शहरों में 10 लाग से अधिक लोग रहते हैं और 89 इस वी के घातक वी स्पोर्ट के बाद से जुआला मुखी कई बार फट चुका है और यह है अभी भी इसके करीब रहने वाले लोगों के जीवन के लिए घंबीर खत्रा बना हुआ है ठीक है जिस जगह पे फटता है ना तो वो घंबीर ही होता है वो हर बार ही फटता है फिर वो बता के नहीं आता हो था कि हाँ बई चले जो यहां से हर मैं आ रहा हूँ कोशन्स कैसे हैं पूम्पइंग में दुपेर एक बज़े के आस पास अचानक क्या बदल गया था पता ही आपको क्या बदल गया था और गद्यांश के एक तथ्या बताईए जो जो जुआला मुखी वी स्पोर्ट की तीवर्ता को दर्शाते हैं और जब जुआला मुखी पदात का सम वापस पिर्थवी पर गीरा तो क्या हुआ था राक बन गई थी उस रात बाद में क्या हुआ था गहरी ली और जहरी ली कैसे उत्पन होगी थी पुम्पई की पुन्या खोज कब और कैसे हुई थी ये एक सेने इंजीनियर ने की थी तो ये सारे के सारे अंस्वर्स आपको मिलेंगे वर्सपर नमबर है 90, 50, 416, 316 वैल्यूएबल प्राइस पर आपको इसके अंस्वर सभी के मिल जाएंगे क्योंकि इसके अंस्वर इतने लेंथी है और इसके अंदर से टिक नहीं कर सकते हैं नहीं तो मैं निशान लगा देती वो लिखने पड़ते बहुत बड़े-बड़े हैं तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं आपको वर्सप पर ही दे दूँगे लेकिन एक का मैंने दिया है ये देखो ये रहा बी पार्ट का इसके अंदर है फाइंड वर्स फ्रोम दा पैसी फोर दीज ग्रूप ओफ वर्ड फस्ट विजिट अ प्लेस ओफन बार-बार किसी जगा पर जाना वह क्या होता है फ्रिक्वेंसी कहलो फ्रिक्वेंटेड कहलो सेलिंग स्मोल गुड्स बाई गोइंग फ्रोम प्लेस टू प्लेस ये कह रहा है कि जगा जगा पर घूम फिर कर बेचना किसी चीज को तो वह क्या था पैडलिंग पैडल जैसे कि बत्थक नहीं होते वह पानी में करते रहते है थर्ड है स्टेट ओफ नर्वस एक्साइटमेंट और गन्फ्यूजन गन्फ्यूजन भी है एक्साइटमेंट भी है तो वह हो जगा टीजी टी आई डबल जैड वाई फूर्थ है होट लिक्विड होट लिक्विड है रोक फाउंड जस्ट बीलो दा सर्फेस ओफ दा अब आने पड़ाई था फिर्थ है दा राउंड होल एट दा टॉप ओफ एलकनो यह क्रेटर क्राउड टुगेदर हडल ओर सीरियस सुचुवेशन को क्या कहेंगे सीरिसनेस ओफ सुचुवेशन ग्रैविटी और पोईजन पोईजन होते है जहर वह क्या हो जाएगा टोक्स जैसे टोक्सिक खाना भी होता है टोक्सिक लोग भी होता है तो छोड़ देना चाहिए ऐसे को नाइन्थ है केजिंगा लोट ओफ दिस्ट्रेक्शन यह होजेगी डिजास्टर जो आपदा आई थी अभी तैन्थ है सक्सेस्पूल एंड डूइंग वेरी वेल यह प्रोस्प ग्लास मिन्स ओल वक्षीट एंड चैप्टर एंड कम्प्रिहेंशन आई मिन एवरीधिंग अबाउट ग्लास फीप हो गया हमारा दन तो थैंक यू इतना आपने साथ दिया मेरी वीडियो को देखा सराहा और कमेंट किये लाइक किये शेयर किये बहुत बहुत आपका उसके अबहार है धिन्यवाद उसके लिए और आगे आप बताएंगे कि मुझे 6 का स्टार्ट करना है या फिर 8 का स्टार्ट करना है या नहीं करना है ठीक है और रहे बाकी इसके कोशिंस की बात तो यह सारे के सारे कोशिंस आपको मिलेंगे 90, 50, 416, 316 इसके उपर आपको क्या कर चाहो तो ले लो और इसके बाद उन सा थर्ड करियेशन था क्रिस्मस मोर्रिंग उसके भी आप सारे अन्सवर ले सकते हो थैंक यू